हेलो, आप देख रहे हैं E24 और News24। मैं हूं नीतू कुमार और आज हम बात करेंगे mandakini की। जी हां, वही mandakini जो कि ram teri ganga maili फिल्म से रातों रात चमकी थी, बहुत बड़ी स्टार बन गई थी, लेकिन उसके बाद वो अपना स्टारडम जो है उस लेवल पे बरकरार नहीं रख पाई। जी हाँ, 1985 में ये फिल्म आई थी। इस फिल्म को जो है राज कपूर ने बनाया था और बहुत सारी लड़कियों का ऑडिशन लेने के बाद उन्होंने mandakini को फाइनल किया था। mandakini का फिल्मी करियर बहुत लंबा नहीं चल पाया था। ram teri ganga maili जब बहुत ज़बरदस्त हिट हुई तब mandakini जो है राज कपूर के पास गई और उन्होंने पूछा था कि अब मुझे क्या करना चाहिए। तब कहा जाता है कि राज कपूर ने मजाकिया अंदाज में कहना चाहिए कि अब तुम्हें फिल्में छोड़ देनी चाहिए थी। कहीं ना कहीं राज कपूर का वो जो मजाक था वो सही साबित हुआ, क्योंकि ram teri ganga maili के बाद जो है mandakini उस लेवल की कोई फिल्म नहीं दे, दे पाई। वो जो है मल्टी स्टारर फिल्मों में नजर आई जहां हीरो के रोल ज़्यादा होते थे, कुछ गाने होते थे उनके हिस्से में, एक दो सीन्स होते थे और ऐसे करके जो सात आठ साल उनका करियर खिंच गया। करीब 26-27 फिल्में उन्होंने की। उसी के बाद जो है 1993 के बाद जो है उनका नाम dawood ibrahim से जुड़ने लगा। तो वैसे भी जो है उनको फिर जो है फिल्में मिलनी बंद हो गई, आलोचना का शिकार होने लगी और कई सालों तक उनके और दाऊद के अफेयर की चर्चा रही। 1996 में जो है वो आखिरी बार फिल्मों में नजर आई थी और अब 26 साल बाद mandakini एक बार फिर वापसी कर रही हैं। अपने बेटे की खातिर वो जो है glamour की दुनिया में लौट रही हैं। उनके बेटे जो है रब्बील, वो एक म्यूजिक वीडियो कर रहे हैं माँ ओ माँ, उसमें जो है mandakini भी जो है माँ के रोल में है और माँ बेटे जो है इस वीडियो में नजर आएंगे। mandakini की ये जो दूसरी पारी है ये कितनी सफल होगी कह नहीं सकते। ऐसा भी हो सकता है कि इस वीडियो के बाद जो है उनको bollywood में और काम मिले। वैसे आपको बता दें कि इससे पहले भी mandakini के पास कई शोज गए थे। टीवी सीरियल छोटी सरदारनी में जो है दादी का रोल जो है वो उनको गया था, लेकिन उन्होंने उस रोल को मना कर दिया था और अब अपने बेटे की खातिर जो है उन्होंने कमबैक किया है और इस वजह से जो है mandakini की चर्चा हो रही है। वो हीरोइन जिसको जो है bollywood ने भुला दिया था, फैंस ने भुला दिया था, अचानक जो है वो चर्चा में आ गई हैं। आपको ये बताएं कि mandakini ने जो है एक बौद्ध, अ, डॉक्टर से शादी कर ली है और कहते हैं कि बहुत सालों से जो है वो अपने पति के साथ मिलकर जो है फिटनेस सेंटर चला रही थी, जहां आयुर्वेदिक तरीके से जो है लोगों का इलाज होता है। और mandakini ने बिल्कुल जो है glamour वाली दुनिया से दूरी बना रखी थी, ना तो किसी फिल्मी पार्टी में नजर आती थी, ना ही किसी अवार्ड शोज में, ना ही किसी bollywood सितारे के साथ उनका कोई रिश्ता रह गया था। लेकिन जो है गुमनामी में रहने के बाद जो है अब एक बार फिर से वो चर्चा में आ रही हैं। आपको बता दें कि mandakini के दो बच्चे हैं, उनका एक बेटा है और दूसरी जो है बेटी है। और mandakini जो है अपनी फैमिली में खुश हैं और अक्सर जो है Social Media पर उनकी तस्वीरें जो है वायरल होती रहती हैं।
मंदाकिनी जो है अपने फिल्मी करियर से ज्यादा जो है dawood ibrahim से अपने संबंध को लेकर चर्चा में रही थी। कहा जाता है कि मंदाकिनी दाऊद के साथ जो है सालों तक जो है दुबई में रही। दाऊद की पत्नी को यह रिश्ता पसंद नहीं था। कहा जाता है कि दाऊद न तो अपना परिवार छोड़ना चाहता था और न ही मंदाकिनी को छोड़ना चाहता था और इसी वजह से जो है पत्नी के साथ अनबन रहने लगी। बाद के दिनों में जो है उसकी पत्नी की जीत हुई और फाइनली जो है मंदाकिनी को जो है दुबई छोड़कर वापस आना पड़ा। मुंबई वापस लौटकर जो है उनकी मुलाकात जो है उस बौद्ध डॉक्टर से हुई और उसके बाद जो है उन्होंने शादी रचा ली। आपको बता दें कि उनके जो पति हैं उन्होंने जो है मर्फी रेडियो में जो आपने एक बच्चे का फोटो देखा था वही शख्स जो है उनके पति हैं और अपना जो है वो हैप्पीली मैरिड लाइफ जो है सालों से एंजॉय कर रही थी और अब जो है एक बार फिर से मंदाकिनी तैयार हैं लाइट, साउंड्स और कैमरा की दुनिया में वापसी के लिए।